हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का Technical मंच के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। तो ये हमारे पास एएलएम की ANSWER KEY है और ये है सेट ए की। जैसे कि आप सभी को पता है, काफ़ी बच्चे बोल रहे सर हमारे छप्पन नंबर है हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ, हमारे बावन नंबर है हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ, हमारे इक्यावन नंबर है हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ। उन सभी साथियों के लिए रहेगी बात ये। और दूसरी बात कि ANSWER KEY जो ये आई है, ठीक है, ये ऑफिशियल तो नहीं बोल सकते क्योंकि ऑफिशियल कभी रिवाइज ANSWER KEY नहीं डालते हैं HSSC, ठीक है। आपने साइट पे चेक की होगी, साइट पे कभी नहीं होती है। ये जो ANSWER KEY है किसी स्टूडेंट ने किया है वहाँ पर बाई फेस वहाँ जाके और उनसे क्या ये ANSWER KEY उन्होंने मांगी है। इसके अंदर कौन कौन से क्वेश्चंस क्या है चेंज किए हैं HSSC के द्वारा और कितने नंबर आपके बढ़े हैं कितने घटे हैं वो आप अपना चेक कर सकते हो, ठीक है। और ये जो ANSWER KEY आप देखिए सेट ए की है ये, ठीक है ना। जो सेट ए है उसकी ये ऑफिशियल है, ऑफिशियली कहेंगे क्योंकि यहाँ पर कौन कौन सा क्वेश्चन है वो इन्होंने क्या है चेंज कर रखा है, वो सारा कुछ एकदम एक्यूरेट है। और इस ANSWER KEY के अकॉर्डिंग जो बच्चे बोलेंगे सर हमारे जो सेट मेरा बी है, मेरा सी सेट है, मेरा डी सेट है या फिर मेरा ई है या एफ सेट है, उन सभी को ये बताना चाहूँगा कि सेट ए का जो आपके पास पेपर होगा, जिसके पास सेट ए का पेपर नहीं है, ये मैं जो सेट ए का पेपर मैंने टेलीग्राम पे सेंड कर रखा है, टेलीग्राम चैनल आप सभी ने ज्वाइन कर रखा होगा, HSSC ALM 9, ये अपना टेलीग्राम चैनल है, इसको आप ज्वाइन कीजिए। इस टेलीग्राम पर क्या है, मैं सेट ए का जो पेपर है डिटेल से वो पूरा मैं डाल दूँगा, ठीक है, दोबारा मैं अपलोड कर दूँगा, वैसे मैंने पहले अपलोड कर रखा था। और उसके अकॉर्डिंग आप देख लेना भी कौन से क्वेश्चन का क्या आंसर माना हुआ है, ठीक है। तो आपने सेट ए में निशान लगा लोगे अपने पेपर में, उसके बाद आपका जो भी पेपर है बी सेट है या सी सेट है या डी सेट है, उसमें आप उसी क्वेश्चन को चेक करते रहना भी इस क्वेश्चन का ए में क्या माना है और मेरे वाले सेट में मैंने क्या उत्तर कर रखा है, तब आपके अपने आंसर चेक कर सकते हो आपके कितने नंबर बने हैं एग्जैक्ट, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करें तो आप देख सकते हो एक तो सेट ए के अंदर अट्ठावन नंबर क्वेश्चन ये देखिए क्लिक कर रखा है इन्होंने इस तरह से, इसका ई ऑप्शन माना हुआ है, ठीक है। दूसरा हम यहाँ पर बात करें 66 नंबर है, ठीक है, याद रखना एक तो अट्ठावन नंबर है, एक छियासठ नंबर है और एक है 49 नंबर। इन तीन प्रश्नों के इन्होंने क्या है ई उत्तर माना हुआ है, ठीक है। और अब मैं आपको सेट ए दिखाऊंगा भी, भी ये हमारे पास कौन कौन से क्वेश्चंस थे जिनका इन्होंने आंसर चेंज किया है, ठीक है ना। तो चलिए हम देखते हैं सेट ए को।
तो ये हमारे पास सेट ए का पेपर है। इसके अंदर सबसे पहला क्वेश्चन है, आप सभी को मैं बताऊं तो फोर्टी नाइन है, ठीक है। चेक कर लेते हैं कौन सा है, ये रहा, ये रहा फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो ये चेक करते हैं फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन। आप एक बार इसको रीड कीजिए कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में बल्लभगढ़ के निम्नलिखित राजाओं में से किसी, किसने दिल्ली में क्रांतिकारी सेना का नेतृत्व किया था। और यहाँ पर लगभग बच्चों का डाउट क्या रहा कि यहाँ पर नाहन सिंह की जगह नाहर सिंह उन्होंने समझ लिया और इसी को लगभग ये क्लिक करके आए हैं बच्चे, ठीक है। और एच एस एस सी ने अपनी गलती मान ली कि ठीक है, हमने गलत से नाहन सिंह लिखा है तो इसका ऑप्शन हमने डी भी दे रख, ई भी दे रखा है, तो इसमें इन्होंने क्या है, ई ऑप्शन इन्होंने माना है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन तो ये रहा। उसके बाद एक हमारे पास है फिफ्टी एट नंबर, ये देखिए जिले वाला क्वेश्चन, ये तो लगभग सभी को इसके नंबर मिले हैं और कुछ एक जो सियाने बने हैं जिन्होंने डी भी ऑप्शन क्लिक कर रखा था भी क्वेश्चन में गलती हो सकती है, ई पर कम ही जाते हैं बच्चे, तो जो ई पर गए हैं उनको नंबर इसके भी मिले हुए हैं, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद एक हमारे पास क्वेश्चन है सिक्सटी सिक्स नंबर, ये देखिए सिक्सटी सिक्स नंबर हमारे पास हरियाणा की जलवायु उपोष्ण कटिबंधीय है जिसका मुख्य कारण है। तो यहाँ पर हिमालय पर्वत से दूरी, दक्षिण पश्चिम मानसूनी पवन, मोरनी पहाड़, पहाड़ से दूरी, उत्तर पूर्वी मानसूनी पवन और उपरोक्त में से कोई नहीं इन्होंने मान रखा है, तो ये भी इसका ऑप्शन ई है, ठीक है। तो ये तीन क्वेश्चन है जिनके एच एस एस सी ने ई ऑप्शन माने हैं। अब मैंने आपको समझा दिया जिसका सेट कोई बी है, जिसका सेट कोई सी है, तो पहले आप ए सेट को प्रिंट आउट निकलवा लो या फिर वैसे ही इन सभी के क्या है आप आंसर अलग अलग क्लिक कर लो भी। सिक्सटी सिक्स नंबर का क्या है, सिक्सटी सेवन नंबर का क्या है, सिक्सटी एट नंबर का क्या है, ये सारे आप क्लिक कर लोगे। उसके बाद आप क्या है अपना जो सेट है उसको ओपन करो और क्वेश्चन अपने अपने हिसाब से देखते रहो भी कौन से क्वेश्चन का क्या आंसर उन्होंने मान रखा है, ठीक है। तो आपको क्लियर हो जाएंगे आपके कितने नंबर बने हैं कितने नहीं हैं, ठीक है ना। और सबसे बड़ी बात इसके अंदर एक क्वेश्चन और दे रखा था, उसका डाउट है कि ये देखिए सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन का इसका आंसर उन्होंने क्या मान रखा है, इसका आंसर इन्होंने यही मान रखा है कि गति बढ़ाने के लिए ऑप्शन ए है सेवेंटी वन का। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, ये देखिए आपके सामने है सेवेंटी वन नंबर, इसका इन्होंने ए मान रखा है, ठीक है ना। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ ए, ये जो सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन किस टाइप का है ये। तो ये रहा आपके सामने सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन। एक पंखे में कैपेसिटर का उद्देश्य होता है, तो पंखे में कैपेसिटर का क्या उद्देश्य होता है? गति बढ़ाना, त्रुटि होने पर पंखे को सुरक्षित रखना, गति को नियंत्रित करना और फेज शिफ्ट देना, या फिर हमारे पास क्या है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसकी हम बात करें तो यहाँ पर क्या है, इंग्लिश में देखें तो इंग्लिश में दे रखा है increase the speed, protect the fan when fault occurs, ठीक है, control the speed, give phase shift. तो यहाँ पर हमारे पास इसका जो निमी पैटर्न की आप बुक देखोगे, Technical की अगर आप निमी पैटर्न की बुक देखोगे तो उसके अकॉर्डिंग तो इसका ऑप्शन डी बनता है, ठीक है। लेकिन लगभग क्या है बच्चों ने इसका ऑप्शन जो है वो ए कर रखा है और HSSC ने भी इसका ऑप्शन ए माना है, ठीक है। तो ये इस तरह से कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ भी कैपेसिटर का काम क्या होता है पंखे के अंदर, ठीक है। तो बाकी देखते हैं क्या रहेगा इसका। इसका ऑप्शन जो है वो डी सही होना चाहिए और इसका ए ऑप्शन मान रखा है। ये नीमी पैटर्न की जो बुक है वो हमारे पास है, इसका मैं आपको प्रूफ भी दिखा देता हूँ, जस्ट वेट। तो यहाँ पर देखिए ये हमारे पास निमी पैटर्न की बुक है। यहाँ पर देखिए संधारित्र एक ऐसी युक्ति है जो विद्युत ऊर्जा को स्थैतिक विद्युत आवेश में संचित कर सकते हैं। इस प्रकार एक फेज मोटरों में यानी सिंगल फेज मोटरों में जो संधारित्र के उपयोग का मुख्य उद्देश्य है, मुख्य उद्देश्य लिख रखा है इन्होंने, मुख्य उद्देश्य है फेज को विघटित करना, फेज को स्प्लिट करना, फेज को डिवाइड करना, ठीक है। तो ये यहाँ पर दे रखा है, ये आप चेक कर सकते हो, ठीक है ना। ये बिल्कुल प्रूफ हमारे पास है। तो, तो यही था हमारे पास जो भी ANSWER KEY के अकॉर्डिंग जो इन्होंने HSSC ने मान रखा है वो मैंने पूरा आपको दिखा दिया। और जिन साथियों को एएलएम या एसए की तैयारी करनी हो, जीएसओ की तैयारी करनी हो, ठीक है, तो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में क्लासेस चलेगी। नया बैच जो है वो तेईस तारीख सोमवार से शुरू हो रहा है, देरी ना करें। जिस साथी का मान लीजिए किसी कारणवश दो या चार नंबर से कोई रह भी गया हो तो वो उसका अफसोस ना बनाए, तैयारी पे ध्यान दीजिए, ठीक है। मैं तो ये बोलूँगा अभी चलो ठीक है, जो भी बात है वो HSSC का काम है, जो कोर्ट केस का काम है वो कोर्ट का काम है, ठीक है। जो भी निर्णय आएगा उसे स्वीकार किया जाएगा। बाकी जितने भी स्टूडेंट है वो तैयारी के लायक है तो तैयारी कीजिए आप, ठीक है। अपना समय बर्बाद बिल्कुल भी मत करें, तैयारी पर ध्यान दीजिए। ये तो मुझे पता है अभी कोई सा भी सिस्टम हो, चाहे IT हो, चाहे डिप्लोमा हो, चाहे बीटेक हो, कोई सा भी डिसीजन वहाँ पर आएगा तो तैयारी तो आपको करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो सभी साथी क्या है तैयारी पर ध्यान दीजिए। और यहाँ पर जो नया बैच है वो तेईस तारीख सोमवार से शुरू हो रहा है। ये हमारे पास M B S academy Nathushree Chopta offline class रहेगी। रूम और हॉस्टल की सुविधा भी हम यहाँ पर उपलब्ध आपको करवाएंगे, ठीक है। और दूसरा हमारे पास अगर किसी बच्चे को ऑनलाइन क्लास चाहिए कि सर इतनी दूर नहीं आ सकते, ऑनलाइन मोड बताइए, तो आपको के टी पी क्लासेस, ये लोगो आप ध्यान दीजिए, क्योंकि आप K T P classes app download करोगे वहाँ पर अलग-अलग प्रकार के कुछ फर्जी ऐप भी बना रखे हैं। तो आपको कृष्णा Technical पाठशाला नाम से ये आपको ऐप डाउनलोड करनी है। और यहाँ पर भी नया जो बैच है वो हमने लॉन्च कर दिया है, क्लासें इस पर तेईस तारीख से शुरू हो जाएगी, ठीक है। और सिलेक्शन का आप सभी को पता है, एएलएम का आपकी बार रिकॉर्ड सिलेक्शन रहा है अपना, और इसी रिकॉर्ड को अब की बार हम ही तोड़ेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं next, thank you very much.